हेलो फ्रेंड्स यह देखिए आज मैं लेकर आई हूँ एक और बहुत ही प्यारी सी डिजाइन दो कलर में है यह और इसे आप बच्चों के स्वैटर में डाल सकते हैं लेडिस कार्डिगन या जैकेट में भी आप इसे डाल सकते हैं बहुत ही आसान है और यह चार रो में कंप दिलाद होती है उसमें आपको एक सीथा एक उल्टा एक सीथा एक उल्टा इस तरह से यह चार सिलाईओं का पैंटर कंपली करना है पाचवी सलाई से हम कलर केंज करेंगे इस अज़री देखिए यहां पर मैंने यह सीधा एक उल्टा पुन रखा है और पीछे से भी एक 3-3 फंदों में बनता है 200 बनेगा शिबसे पहले देखिए यह जो बीच वाला फंदा है सेंटर वाला इसके चौते यह 12 तीम और यह चार चौते फंदे में हम यह सेलाई डालके क्रीम कलरसे एक फंदा निकालेंगे इस तरह से और इसे हम सलाई पर चढ़ा देंगे और इस क्रीम वाले को और इसके पीछा ले जो रेड़ वाला है इसके दोनों को हम क्रीम कलर से पीछे की तरफ से बुनेंगे देखिए और फिर उल्टे को उल्टाई बुन लेना है उल्टे फंदे में हमें फंदें नहीं चऴाना है फिर जो अगला सीधा है उसमें भी हमmeno किसी में समाने पहले भाफ करता इसे इसे हम एक और फंदा लेंगे और उसे सलाई में चढ़ह देगे और इन लोग को ज uniquely फंदा खीचा उसको उसके बाद वाले सीधे फंदे को पीछे की तरफ से हम सीधा बुनेंगे, फिर उन आगे करेंगे, उल्टे फंदे को हमें उल्टा ही बुनना है, उन पीछे करेंगे, अब देखिए यह सीधा है, इसमें फिर हम धागा खिचेंगे, यहां से, देखिए, एक, दो, तीन और यह चौत चोड़े नमबर पर हम एक फंदन निकालेंगे और इस इस पर चाहा देंगे और इन दोनों पंदों को हम है कि एक साथ बुझ यह पिर उन्हागे करेंगे एक उलटा बुनेंगे फिर उन पीछे अब देखिए जिसमें समने फंदा निकाला था इसी में से हम एक और फंदा निकालेंगे इस पे चढ़ा देंगे और इसे और अगले वाले फंदे को एक साथ लेकर पीछे की तरफ से सीधा बनेंगे फिर उन आगे करेंगे एक उल्टा बनेंगे उन पीछे फिर एक दो तीन चार जो उल्टा फंदा है उसके चौथे में से हम इसे निकालेंगे और सलाई पे चढ़ा देंगे फिर दो फंदों को पीछे से एक करेंगे यह उल्टा फंदा हम बन लेंगे उल्टा फिर उन पीछे करेंगे जिसमें देखे फंदा निकाला था इसी में से हम एक और फंदा निकाल के इसके पर चढ़ा लेंगे और फिर इन दोनों को पीछे से एक करेंगे फिर एक उल्टा फिर उन पीछे देखे तीन फंदे हैं बीच वाला उल्टे का जो सबस नीचे चौथा फंदा है यहाँ पर हम एक फंदा निकालेंगे यहां से हम color change करते हैं, जहां से आपको लगता है कि यहां से color change हो गया है, देखें, यहां से हमारा color change हो रहा है, तो यहीं से एक फंदा उठाएंगे हम, इस तरह और दो फंदों को पीछे से एक कर देगे, फिर उन आगे, एक उल्टा, और फिर यह देखें, इसी में से हम एक दो फंदा लेंगे, और दो फंदों को एक कर देखें, यह हमारी first row complete हो गए है, अब पीछे से उल्टे पर उल्टा और सीधे पर सीधा, यह देखें, बीच वाला फंदा सीधा है, पहला उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, इ को Grab you अब धुरोज है का आव जो हãy की है एक सिधा एक उल्टा ही बुंण ना है और पीछे से सिधे पर सिधा और उल्टे पर उल्टा ओ जो खे Mai tu ूरी है यह देखिए इंटब पतरोज कंप्लीट हो गई है इसे हम यहां से सलाई डलके एक फंदा खीचेंगे लिखे फंदा खीच लिया और इससे इस पर चढ़ा देंगे और दो फंदों को हम पीछे से सीधा बुलनेंगे द是什麼 फिर उन आगे करेंगे एक उल्टा फिर उन पीछे करेंगे और जिसमें समने फंदा निकाला था उसी में से हम एक और फंदा निकालेंगे देखिए और इसे इस पर चढ़ा देए और फिर इन दोनों को हम एक साथ पीछे से पुल लेंगे फिर उन आगे एक उल्टा उन पीछे फिर अगले उल्टे में के नीचे से देखे चौधा फंदा है यह हमारा यह कि इसके नीचे से हम यह चड़ा दिया अभी दो फंदों को एक साथ पीछे से उन लेंगे फिर उन आगे एक उल्टा उन पीछे जहां समने यह कलर का उन दिया था वहीं से हम एक और फंदा खीचेंगे अगले फंदे पर चड़ा आगे और दो फंदों को हम एक साथ पीछे की तरह से सीधा बुन लेंगे फिर उन आगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे उन पीछे अब अगले उल्टे के फिर वहीं फोर्थ के देखिए इसे इस पुच्छा देंगे दोनों को पीछे से एक कर देंगे एक उल्टा उन पीछे हुआ है पिर इसके यह स्थ रोए फिर इसके दम तीन रोज एक सिधा एक उल्टा एक सिधा एक उल्टा बुनकी त्यार करने में और इस पैटर्न को रिपीट करने पे हमें एक खुबसरत सी डिजाइन मिलती है इस डिजाइन को देखिए बनाइए और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगिए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करें थेंक्स पर वाचिंग